दोस्तों, योग की श्रृंखला में आज हम बात करेंगे कर्म योग के बारे में और कर्म योग को समझेंगे बहुत ही आसान तरीके से। दोस्तों, योग के अलग-अलग मार्ग हैं जिनसे हम परमात्मा तक और अपने आप तक पहुंच सकते हैं, अपने आप को जान सकते हैं, अपने होने के उद्देश्य को समझ सकते हैं। दोस्तों, कर्म योग, कर्म मैंने होता है कोई भी काम करना और योग मैंने होता है वो स्थिति जब हम परमात्मा के साथ जुड़ जाते हैं, यानी हमारा योग हो जाता है उस परम सत्ता के साथ। तो जब आपका कर्म आपको भगवान से मिलाने का काम कर दे, ईश्वर से मिलाने का काम कर दे, आपको अपने तक पहुंचाने का, स्वयं तक पहुंचाने का काम कर दे, तो उसे कर्म योग कहा जाता है। दोस्तों, हर काम कर्म योग नहीं हो सकता। केवल और केवल निष्काम कर्म को ही गीताकार ने कर्म योग कहा है। दोस्तों, भगवान कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश देते हुए गीता के अंदर कहा है, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। तुम्हारा सिर्फ कर्म करने का अधिकार है, फल की इच्छा का नहीं। दोस्तों, इस बात का अर्थ यह है कि जब तुम कोई भी काम करो तो उसके फल की इच्छा ना करो, सिर्फ अपना पूरा ध्यान, अपनी पूरी कंसंट्रेशन, अपना पूरा फोकस उस काम को करने पे लगा दो। जब आप पूरी तन्मयता के साथ किसी काम को करोगे, पूरे मनोयोग के साथ, जुनून के साथ किसी काम में जज्ब हो जाओगे, आपका कर्म आपके साथ मिल जाएगा, यानी आप अपने में और अपने कर्म में भेद नहीं कर पाओगे। तब आपका कर्म कर्म योग बन जाएगा। तब आपका कर्म उस फ्लो स्टेट में चला जाएगा जिसमें आपके काम में एक्सीलेंस आएगी, आप कम समय के अंदर ज्यादा बेहतर परिणाम दे पाओगे। दोस्तों, कोई भी व्यक्ति बिना कर्म के नहीं रह सकता, लेकिन कर्म बंधन का कारण भी होता है। दोस्तों, संसार के अंदर हर व्यक्ति को कर्म करना पड़ता है, लेकिन कर्म आपको तभी मुक्त कर सकता है जब वो बंधन पैदा ना करे। कर्मों से संस्कार पैदा होते हैं और संस्कार से बंधन होते हैं। यही आवागमन का चक्र है। जब हम बंधनों में बंध जाते हैं तो हम मुक्त नहीं हो पाते, तो हमें बार-बार इस धरा पर आना पड़ता है और मोक्ष प्राप्त करने के लिए इस आवागमन के चक्कर को तोड़ना जरूरी है। तो फिर कोई व्यक्ति कर्म करते हुए कर्म बंधन से मुक्त कैसे हो सकता है? दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण ने गीता के अंदर कर्म योग समझाते हुए यह कहा है, जब तुम निष्काम कर्म करोगे, निष्काम कर्म का अर्थ यह है जब तुम कोई भी काम करते हुए उस कर्म को मुझे समर्पित कर दोगे, यानी ईश्वर को समर्पित कर दोगे, यानी उसके अंदर आसक्त नहीं रहोगे, आसक्ति के त्याग के बिना कर्म करोगे, फल की इच्छा के बिना कर्म करोगे, तभी वो निष्काम कर्म बनेगा। और निष्काम कर्म के जरिए ही मोक्ष की, निर्वाण की, कैवल्य की, आत्म साक्षात्कार की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, दुनिया के अंदर हर व्यक्ति सत, रज और तम, इन तीन गुणों के कारण ही कर्म में बंध जाता है, इनकी प्रवृत्ति के कारण ही वो कर्म करता है। ऐसा कोई इंसान नहीं, ऐसा कोई व्यक्ति नहीं, ऐसा कोई जीव जंतु नहीं जो बिना कर्म के रह सके। कर्म कर्म योग तभी बनता है जब वो आसक्ति से रहित हो, जब उसके अंदर फल की आकांक्षा ना हो, जब उसके अंदर अहंकार ना हो, जब कोई व्यक्ति कर्तापन के अहंकार से वंचित हो जाए, जब उसे इस बात का अहम ना हो, घमंड ना हो कि फलां काम मैंने किया है, तभी उसका कर्म निष्काम कर्म बनता है और ये निष्काम कर्म आपको बंधनों से मुक्त कर देता है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण ने गीता के अंदर योग की परिभाषा देते हुए कहा है, योग कर्म सुकौशलम, यानी काम को बहुत अच्छे ढंग से कर पाना, यानी निष्काम कर्म कर पाना, फल की इच्छा ना करते हुए आसक्ति के बिना कर्म कर पाना ही कर्म योग है। भगवान श्री कृष्ण ने तो गीता में यहाँ तक कहा है कि कर्म योग ज्ञान योग से भी श्रेष्ठ है, क्योंकि ये हर व्यक्ति के लिए सुलभ है, क्योंकि हर व्यक्ति को काम करना पड़ता है। हर उस व्यक्ति को जो गृहस्थी है, हर उस व्यक्ति को जो कोई ना कोई काम करता है, उनके लिए कर्म योग का मार्ग ही सर्वश्रेष्ठ माना गया है। परंतु कर्म योग को भी ज्ञान योग के बिना अधूरा माना जाता है। जब आपको इस बात का ज्ञान हो जाए कि यहाँ पर सब कुछ अनित्य है, सिर्फ उस परमात्म तत्व को छोड़कर, तब आप ज्ञान योग में आ जाते हैं और ज्ञान योग के साथ आप जब कर्म को जोड़ देते हैं तो वो कर्म योग बन जाता है, निष्काम कर्म बन जाता है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण ने गीता में समत्वम योग उच्यते कहकर योग की एक और परिभाषा दी है, यानी योग वो है जब आप समभाव में आ जाओ, यानी किसी भी हानि, लाभ, सुख, दुख, जय, पराजय, इन द्वंद्वों से छूट जाओ, इन भावों से विरक्त हो जाओ, अलग हो जाओ। दोस्तों, जब आप इन सब को अलग रख के एक ही भाव में रहते हैं, समभाव में रहते हैं, तभी आप योगी हो सकते हैं, तभी आप कर्म योगी हो सकते हैं। तो दोस्तों, सारांश में कर्म योग है आसक्ति के बिना कर्म करना और अहंकार रहित होकर कर्म करना। यदि आप इस बात को समझ जाओ तो कर्म योग सबसे शानदार मार्ग है उस परमात्मा से और अपने आप से जुड़ने का।